भारताने दूध उत्पादनामध्ये जगामध्ये पहिला क्रमांक मिळवला आहे. या प्रगतीपथावरती जेवढा वाटा दूध उत्पादकाचा आहे तेवढाच त्यावरती प्रक्रिया करणाऱ्या उद्योगांचाही. आज आम्ही तुम्हाला अशाच एका उद्योजकाची ओळख करून देणार आहोत. सुरुवातीला पाहूयात त्यांच्याच बद्दलचा हा रिपोर्ट.
कंपनी 1996 में चालू हुआ है और तब से लेके आज तक हम western India market, Maharashtra, Karnataka, Gujarat, Goa, यहाँ पे हम मार्केटिंग करते हैं। फलटन बेस्ड कंपनी है, फलटन में हमारा मेन प्लांट है और बाकी प्लांट्स है मुंबई, अहमदनगर और बेलगांव।
तो पुणे में आपने ऐसा क्या सेटअप अभी मतलब प्लानिंग किया है, क्या सेट करने वाले हैं अभी?
पुणे में जहाँ पे अभी हम खड़े हैं वो हमारा पूना सेल्स ऑफिस है। यहाँ के जो सेल्स हेड, जो जीएम सेल्स है वो ऑपरेट करते हैं। मेनली, मेनली सेल्स ऑपरेशन पूना से होता है पूरा महाराष्ट्र का।
आगे क्या प्लान्स हैं आपके इस कंपनी को लेके कि कैसे बढ़ाने वाले हैं, क्या करने वाले हैं इस चीज़ पे?
जैसे इन, जैसे अपना वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स में आ, हमारा ग्रोथ आएगा, वो बढ़ेगा। दूध, आ, दूध में, पाउच मिल्क में ग्रोथ आने वाला है और पूरा इंडिया कवर करने वाले हैं हम आगे।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मिल्क मतलब गोविंद मिल्क जो है वो क्वालिटी के लिए अपने बहुत जाना जाता है, उसका जो ब्रांड है वो अपने क्वालिटी से लेके ही है। तो ऐसा और क्या इम्प्रूवमेंट आप अपने ब्रांड में, प्रोडक्शन में करने वाले हैं?
ये बहुत अच्छी बात करी आपने ऐश्वर्या। क्वालिटी हमारा खासियत है, हम इसके लिए बहुत कुछ करते हैं। हमारा जो वेटरनरी टीम है वो फार्मर के साथ डायरेक्ट कनेक्टेड है और वहाँ पे फार्म लेवल में हम डेवलपमेंट का काम करते हैं। हमारा हाइड्रोपोनिक्स देश भर में, दुनिया भर में जाना जाता है, जो कम पानी में, लेस वाटर में चारा जो ग्रोथ का जो काम है हाइड्रोपोनिक्स। फिर अजोला एक प्रोटीन हम डेवलप करते हैं, फार्मर्स को ट्रेनिंग देते हैं इसके बारे में। फिर जो loose housing, free housing farms है, जहाँ पे जो मुक्त संचार गोठा, जहाँ पे हम एनिमल्स को, गाय को खुला छोड़ते हैं उनके, उनके हेल्थ के लिए, ज़्यादा प्रोडक्टिविटी के लिए, ये सब बहुत मतलब एकदम फील्ड लेवल में, बेस लेवल पे काम होता है। हम मानते हैं कि क्वालिटी जो है जो वो फार्म में होता है, फैक्ट्री में नहीं। तो फार्म से अच्छा क्वालिटी मिल्क आता है, फैक्ट्री में प्रोसेस होता है और ग्राहक के पास जाता है। हमारा मोटो शुरू से ये रहा है कि फार्मर को मूल्य, जो फेयर प्राइस, फार्मर को हैप्पीनेस देना और कंज्यूमर को क्वालिटी देना।
तो आगे कौन से और नए प्रोडक्ट्स आप लोग लॉन्च करने वाले हैं, ऐसा कुछ हमें बता सकते हैं कुछ प्रोडक्ट्स?
प्रोडक्ट्स तो प्रोडक्ट रोड मैप में बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, प्लान में है। अभी हमारा पाउच मिल्क जाता है मार्केट में, उसमें ग्रोथ करना है। फ्लेवर्ड मिल्क है, दही है, पनीर है, श्रीखंड, आम्रखंड, ये सारे प्रोडक्ट मार्केट में चलता है। बाकी आगे का रोड मैप में वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स जैसा मैंने बताया, उसका प्लानिंग है, वो धीरे-धीरे मार्केट में आएगा, पता चलेगा।
कंपनी की ग्रोथ के बारे में हमें कुछ बता सकते हैं, जैसे कब अ, कैसे आपने इतने मतलब कम टाइम में कैसे जितने जल्दी ग्रोथ कर लिया?
नहीं, ये तो वही है जो मैंने बोला, हमारा मोटो है फार्मर को मूल्य, सही मूल्य और कंज्यूमर को सही क्वालिटी। ये अगर इस पे अजीब बात, इसमें हम कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं और इसके बूते पे, इसके चलते हम इतना आगे आए और भी बहुत डिस्टेंस कवर करना है, बहुत आगे जाना है।
कोई कॉम्पिटिटर्स आपके? सिर्फ फार्मर्स के लिए आपने मतलब क्या सोचा, उनके सब्सिडी के लिए उनको आप किस तरीके से आगे और हेल्प कर सकते हैं, उनके बेनिफिट क्या कर सकते हैं उनके लिए आप?
एक जैसा मैंने बताया, हम डायरेक्ट फार्मर लेवल पे काम करते हैं, उनके दूध का क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों के लिए हमारे जो वेटरनरियन डॉक्टर्स है, जो टीम है, वो काम करते हैं। दूसरी बात आपने पूछा सब्सिडी का, ये पहला फर्स्ट अगस्त 2018 से महाराष्ट्र गवर्नमेंट फाइव पाँच रुपया सब्सिडी फार्मर के लिए आ, देना चालू किया। महाराष्ट्र पॉसिबली एक ऐसा स्टेट रहेगा जहाँ पे कोऑपरेटिव और प्राइवेट दोनों को सब्सिडी मिलता है। ये ये अच्छी बात है और ये पाँच रुपया का सब्सिडी पूरा फार्मर के खाते में जाता है। इसके कारण अभी फार्मर को अच्छा दर मिल रहा है और उसके कारण दूध का क्वालिटी क्वांटिटी में इम्प्रूवमेंट आ रहा है। तो हमें आशा है कि with government support and with our involvement, with our जो जो हम करते हैं फार्म लेवल पे, इसमें डेयरी इंडस्ट्री का जो फ्यूचर है बहुत ब्राइट है और क्वालिटी में सुधार आएगा तो कंज्यूमर को बेनिफिट होगा, प्राइस में सुधार आएगा तो फार्मर को बेनिफिट होगा। तो हम चाहते हैं कि ये जो पूरा वैल्यू चेन है, फार्मर से लेके फार्म से लेके कंज्यूमर तक, एक्चुअली एनिमल से लेके गाय से लेके काउ से लेके कंज्यूमर तक, इसमें खुशहाली आएगी। और हमें आशा है कि डेयरी इंडस्ट्री के ज़रिए हमारा जो इंडियन पॉपुलेशन है उसमें बहुत सारे बेनिफिट आएंगे। Thank you.
Thank you.